Hello my dear student, कैसे आप सभी? स्वागत है आपका अपने चैनल Santosh Dangi English पर। आज की इस वीडियो लेक्चर में हम बात करने वाले हैं प्रैक्टिस क्वेश्चन पेपर 2024 का जो क्लास 11th का सेट ए इंग्लिश का पेपर का सॉल्यूशन मैं आपको इस वीडियो में प्रोवाइड करवाऊंगा। ठीक है, तो बच्चों यहाँ पर आपका 80 नंबर का पेपर है और आपको प्रैक्टिस क्वेश्चन पेपर स्कूल में सॉल्व करवाया जा रहा है, यानी कि आपको 8 तारीख से तो 13 तारीख के बीच में प्रैक्टिस क्वेश्चन पेपर सॉल्व करना है। तो यहाँ पर आपको 80 में से 80 मार्क्स का सॉल्यूशन इस वीडियो में आपको बताया जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर हम देखेंगे कि 3 घंटा आपका टाइम रहेगा इसमें और किस प्रकार के प्रश्न पूछे जा रहे हैं ये हम समझते हैं। ठीक है, पहला प्रश्न यहाँ पर आपको read the following passage and answer the question on the basis of comprehension of the passage, यानी कि पूरा का पूरा ही पैसेज बटरफ्लाइज के ऊपर, यानी कि तितलियों की कितनी प्रजातियां होती है, कितनी नहीं होती और ये कहाँ रहती हैं, ये सारा ओवरऑल इस पैसेज में एक्सप्लेन किया गया है। तो let's begin start question number first. देखते हैं यहाँ पर आपका पहला प्रश्न है, what is the role of the butterflies in ecosystem. मतलब आपका प्रश्न कह रहा है कि पारिस्थितिक तंत्र में तितलियों की क्या भूमिका है, यानी कि पारिस्थितिक तंत्र में तितलियों की भूमिका बताना है। तो बच्चों यहाँ पर आपका पॉलिनेशन है ना, पॉलिनेशन आपका सही और करेक्ट उत्तर होगा, यानी कि बी ऑप्शन से आपका सही होगा। ठीक है, उसके बाद में बच्चों यहाँ पर आपका दूसरा प्रश्न पूछा गया है, how many known species species of butterflies are there world wide, यानी कि यहाँ पर आपको विश्व भर में तितलियों की कितनी प्रजातियां हैं और आप कितनी प्रजातियों के बारे में आपको पता है या जानते हैं। तो आपको यहाँ पर बताना है कि विश्व में लगभग लगभग 17,000 प्रजातियां तितलियों की होती है, जबकि आपका बच्चों यहाँ पर डी ऑप्शन से एकदम सही होगा। पैसेज में भी अगर आप 2 या 3 बार इस पैसेज को पढ़ते हैं तो बहुत ही आराम से आप आंसर निकाल पाएंगे, यानी कि पहले प्रश्न का ये वाला आंसर और दूसरे प्रश्न का ये वाला आंसर, जो कि आप क्वेश्चंस को अगर पढ़ते हैं 2-3 बार तो यहाँ पर बिल्कुल आराम से इजीली आपको क्वेश्चन के आंसर मिलेंगे। ठीक है, I hope आपको ये सारे क्वेश्चन समझ में आ रहे होंगे। चलो जानते हैं, हम तीसरा प्रश्न पर चलते हैं। What is the typical life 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 span of butterfly, यानी कि यहाँ पर आपको तितलियों का सामान्य जीवन, जीवन काल कितने दिनों का होता है या कितने वर्षों का होता है। ठीक है, तो यहाँ पर लगभग लगभग तितलियों का जो जीवन काल है ना बच्चों, यहाँ पर सिर्फ 2 या 4 वीक्स का ही होता है। यानी कि तितलियां अगर इनका ओवरऑल औसत देखा जाए, वैसे तो ये लगभग 9 महीने से तो 12 महीने तक लगभग इनका औसत बताया गया है, लेकिन सिर्फ यहाँ पर देखो आप स्पेसीज आप जस्ट 2 और 4 वीक्स सिर्फ है ना, यानी कि लगभग लगभग 9 से तो, अम, 1 ईयर तक का भी इसका समय बताया गया है, लेकिन है ना कुछ ही तितलियों का समय है ये 9 मंथ से तो 1 ईयर्स तक। लेकिन अगर औसत की बात करें तो, टू और फोर वीक्स के समथिंग ही इसका आंसर बनेगा। उसके बाद में बच्चों यहाँ पर देख लेते हैं अगला प्रश्न नंबर फोर आपका यहाँ पर पूछा गया है what is the purpose of the vibrant colours on the wings of butterflies, यानी कि प्रश्न क्रमांक आपका जो चौथा है, यानी कि प्रश्न क्रमांक फोर देखते हैं, यानी कि तितलियों के पंखों पर चमकीला जो रंग होता है उसका उद्देश्य क्या है, यानी कि चमकीले रंग का आपको उद्देश्य बताना जो उनके पंखों पर होता है, ठीक है, यानी कि चमकीला जो रंग जो उनके पंखों पर होता है उसका उद्देश्य क्या है, तो उनका उद्देश्य प्रोटेक्शन, यानी कि वो अपने आप में एक सुरक्षा कर सकें, बचा सके अपने आप को, ठीक है, इसलिए उनका जो पंख होते हैं उस पर कलर होता है, इसलिए प्रोटेक्शन आपका डी ऑप्शन सही होगा, जो कि यहाँ पर आपके पैसेज में प्रोटेक्शन आंसर दिया गया है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अगला जो प्रश्न आपका बन रहा है, यानी कि प्रश्न नंबर आपका जो है नेक्स्ट देख लेते हैं कौ, कौन सा नंबर फाइव है ना, आ, प्रश्न नंबर फाइव है आपका, यानी कि which of the following butterfly species are known for its extensive migratory patterns, यानी कि प्रश्न क्रमांक फाइव। तो प्रश्न क्रमांक फाइव देख लेते हैं हम, यानी कि यानी कि निम्नलिखित में से आपको कौन सी तितली की जो प्रजाति होती है ना, उनको अपने व्यापक प्रवासी पैटर्न के लिए जाने जाती है, यानी कि उनका जो पैटर्न होता है अलग अलग प्रजातियां होती हैं। तो ये मोनार्च बटरफ्लाई की जो तितलियां हैं ये व्यापक तितलियों के और प्रजातियों के रूप में पाई जाती है, है ना, यानी कि इसका आंसर मोन, आ, मोनार्च की प्रजाति की जो तितलियां होती हैं, है ना, पैसेज में हम देख लेते हैं कि यहाँ पर दे रखा है पैसेज में, देखो यहाँ स्पष्ट दे रखा है some butterfly such as the monarch butterfly, है ना, ये यहाँ पर आपका ये आंसर दे रखा है, ठीक है, मोनार्च बटरफ्लाई। चलो जानते हैं अगला प्रश्न, यानी कि अगला प्रश्न है आपका क्वेश्चन क्रमांक सिक्स, है ना, What poses the most significant threat to butterfly populations in the context, context of the passage, यानी कि प्रश्न क्रमांक सिक्स। तो प्रश्न क्रमांक सिक्स है के संदर्भ में यहाँ पर अपने को बताना है कि जो प्रश्न क्रमांक सिक्स है आपका, यानी कि तितली की जो आबादियां होती है, है ना, आबादी के लिए सबसे महत्वपूर्ण खतरा क्या है, तो हैबिटेट सबसे बड़ा ज़्यादा इसका खतरा माना गया है, यानी कि हैबिटेट आपका ए ऑप्शन से सही होगा। फिर नंबर प्रश्न क्रमांक सेवन देख लेते हैं, the first stage of a butterfly life circle cycle is, यानी कि पहले स्टेप्स बटरफ्लाइज की बताना है अपने जीवन की शुरुआत कहाँ से होती है, है ना, यानी कि उसका पहला पॉइंट कौन सा होता है, तो यानी कि अंडे से है, सबसे पहले अंडा बनता है, उसके बाद में, अम, कैटरपिलर बनता है और उसके बाद में क्राइसेल्स बनता है और फिर फ्लाई, यानी कि फिर वो मधु, आ, मक्खी, आ, तितलियों में बदल जाती है। तो यहाँ पर आप, आपका ए ऑप्शन से सही होगा। उसके बाद में प्रश्न नंबर 8 देख लेते हैं, the significance of butterflies in the garden and park is, यानी कि प्रश्न क्रमांक 8 है ना। तो प्रश्न क्रमांक 8 आपके सामने ही डिस्प्ले पर, तो यानी कि बगीचों एवं पार्कों में तितलियों का महत्व बताना है, यानी कि आपको बगीचे और जो पार्क होते हैं उसमें तितलियों का महत्व बताना है। तो आपका यहाँ पर बगीचे और जो पार्क होते हैं उसमें तितलियों का जो महत्व होता है वो महत्व है यानी कि प्रोवाइडिंग इंस्पायरेशन, यानी कि प्रेरणा देना या प्रेरणा प्रदान करना। तो आपका सी, हाँ, सी ऑप्शन से एकदम सही होगा, जो मैंने ऑलरेडी हाई मार्क्स कर रखा है, है ना। उसके बाद में देखते हैं अगला प्रश्न number 9, what circle symbolism is associated with the transformation of a caterpillar into a butterfly, यानी कि प्रश्न क्रमांक 9 आपका क्या कह रहा है, प्रश्न क्रमांक 9 कह रहा है कि एक जो कैटरपिलर जो होता है वो कैटरपिलर के रूप में परिवर्तन के साथ कौन सा सांस्कृतिक प्र-, आ, प्रतीकवाद जुड़ा हुआ है, यानी कि यहाँ पर आपको इसमें सा-, आ, कौन सा प्रतीकवाद जुड़ा हुआ है यह अपना प्रश्न में बताना है। तो एक आशा ही है जो इससे जुड़ी हुई होती है, तो यहाँ पर आपका सी ऑप्शन से सही हो जाएगा, यानी कि होप आपका सही होगा। ठीक है, अंश पैसेज का लास्ट प्र-, प्रश्न, what terms is used to describe the, uh, transformation of a butterfly from egg of caterpillar to chrysalis to adult, है ना। तो यहाँ पर आपका जो अंतिम प्रश्न जो दे, दे रखा है, यानी कि अंडे से कैटरपिलर में तितली के परिवर्तन का वर्णन करने के लिए किस शब्द का प्रयोग किया गया है, है ना। तो यहाँ पर आपका, है ना, मेटाफोर, मेटाफोर्सिस वर्ड का प्रयोग किया गया है। तो बच्चों यहाँ पर आपका यानी कि बी ऑप्शन से एकदम सही होगा, यानी कि यहाँ पर आपका बी ऑप्शन से एकदम करेक्ट है। ठीक है, उसके बाद में देख लेते हैं दूसरा प्रश्न है, read the following passage and, and make notes on the basis of your comprehension of the passage, give a suitable title. ठीक है, तो यहाँ पर हमेशा अपनों को एक टाइटल और नोट्स का प्रश्न प्रत्येक एग्जाम में रिपीट होता है, हर एग्जाम में आता है। तो आपको देखो पहले तो ये पैसेज देख लो भैया, पूरा का पूरे पैसेज किसके ऊपर डिपेंड कर रहा है। देखो तो पूरा पैसेज एक एनवायरनमेंट के ऊपर डिपेंड कर रहा है, है ना। तो इम्पोर्टेंस ऑफ एनवायरनमेंट ही हमारा यहाँ पर, क्योंकि हेल्थ आ रहा है, है ना, ये सारी चीज़ें इसमें आ रही है। तो यहाँ पर एनवायरनमेंट, इम्पोर्टेंस ऑफ एनवायरनमेंट हमारा एक टाइटल हो जाएगा। और पॉइंट टू पॉइंट में यानी कि इसके जो मेन कीवर्ड हैं, इन मेन कीवर्ड को आपको नोट्स में प्रिपेयर करना है, ये आपका नोट्स बन जाएगा। ठीक है, आगे फिर उसके बाद में बच्चों यहाँ पर आपका सेक्शन बी में जो प्रश्न पूछा गया है, तो बी, आ, प्रश्न क्रमांक 3 का जो, आ, बी में जो प्रश्न पूछा गया है, यानी कि यहाँ पर आपको एक नोटिस प्रिपेयर करना है जिसमें आप रिगार्डिंग सेलिब्रेशन आप एनुअल फंक्शन, वार्षिक जो फंक्शन है उसमें आप सेलिब्रेशन कर रहे हैं, इस हेतु यहाँ पर एक नोटिस प्रिपेयर करना था, ठीक है। उसके बाद में इसका ओआर अगर देख लेते हैं तो ओआर में आपको बम ब्लास्ट का यहाँ पर एक पोस्टर पूछा गया है, prepare a suitable poster for a display important of public place publication in newspapers, यानी कि बम ब्लास्ट है ना। तो बम ब्लास्ट का यहाँ पर एक पोस्टर पूछा गया है। तो वीडियो के अंत में मैं इसकी बम ब्लास्ट और ये जितने भी सारे पोस्टर्स हैं इनकी लिंक मैं नीचे डाल दूंगा, तो वहां से आप ये वाला प्रश्न को आप सोल्व कर लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद में प्रश्न क्रमांक 4 है, यानी कि यहाँ पर आपको प्रश्न क्रमांक 4 में कैरेक्टर सर्टिफिकेट का एप्लीकेशन पूछा गया है। तो कैरेक्टर सर्टिफिकेट का एप्लीकेशन लगभग मैंने 6 एप्लीकेशन से एक ही फॉर्मेट में प्रिपेयर कर रखा है। वैसे अगर आप 11th में पढ़ रहे हैं तो बहुत इजी एप्लीकेशन है, यानी कि चरित्र प्रमाण पत्र है ना के एप्लीकेशन अपने को लिखना है तो लगभग आपको ये याद भी होगी, आप इसको आराम से लिख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर आप प्रश्न क्रमांक 4 का ओआर अगर देखते हैं तो आप write a letter to your friend, अपने मित्र को एडवाइस देना है जिसमें इंग्लिश, मैथ्स और जनरल नॉलेज की वो कॉम्पिटिटिव एग्जाम में तैयारी करना चाहता है, इस हेतु अपने मित्र को एक एडवाइस देना चाहता है, एडवाइस देने हेतु एक आवेदन पत्र लिखना है यहाँ पर, यानी कि लेटर, ठीक है। तो आप दोनों में से किसी एक प्रश्न को कर सकते हैं। उसके बाद में प्रश्न नंबर 5 यहाँ पर write an article on any one of the following topics is about 120 words, यानी किसी वन टॉपिक्स के ऊपर यहाँ पर लगभग एक आर्टिकल लिखना है, ठीक है, जिसका आंसर्स भी मैं या तो इसका एक सेकंड पार्ट बनाऊंगा उसमें इसके आंसर्स दे दूंगा, या फिर मैं वीडियो के एंड में मैं इसकी लिंक दे दूंगा, तो वहां से आप इसको लिख लीजिएगा, ठीक है। फिर यहाँ पर एनसीसी का यहाँ पर blood donation camp है, NCC unit organisation blood donation camp, a member of school NCC group write a report, report of your school magazine में, है ना। तो एनसीसी का यहाँ पर आपको एक रिपोर्ट तैयार करना है, ठीक है। उसके बाद में देख लेते हैं अगला प्रश्न, यहाँ पर ग्रामर सेक्शन दे रखा है, ग्रामर देख लेते हैं हम, समझ लेते हैं। और बच्चों यहाँ पर आपके प्रैक्टिस क्वेश्चंस 2024 का सॉल्यूशन आपको प्रोवाइड करवाया जा रहा है। क्लास 11th इंग्लिश का पेपर हम आपको बता रहे हैं। इस हेतु बाकी के जितने भी सारे एग्जाम्स हैं अगर उनके सॉल्यूशन अगर आप देखते हैं तो यहाँ पर जितने भी सारे एग्जाम के सभी के सॉल्यूशन आपको चैनल पर मिल जाएगा। फिर देख लेते हैं यहाँ पर हमारा ग्रामर पोर्शन हो रहा है, यानी कि हॉलैंड इज यूरोपियन कंट्री, यानी कि पहला प्रश्न आपका आर्टिकल का पूछा गया है। तो देखो आपको बिल्कुल समझ में आ रहा होगा कि है ना यूरोपियन आया है, मतलब यहाँ पर पहला वर्ड तो आपका वोवेल से, बट इसका साउंड कॉन्सोनेंट में जा रहा है, मीन्स व्यंजन हो रहा है, मतलब ऑलरेडी यहाँ पर अगर हम इसे लिखते हैं तो यूरोपियन लिखते हैं और यह वर्ड हमारा व्यंजन आ रहा है, है ना। तो व्यंजन अगर बन रहा है तो व्यंजन के साथ में हम ए आर्टिकल का यूज करेंगे। I hope आपको ये पहला प्रश्न समझ में आया होगा। उसके बाद में देख लेते हैं दूसरा प्रश्न, you wear your seat belt well you are driving a car, है ना, यानी कि आपको जब ड्राइविंग, आप ड्राइविंग करते हैं कार की, उस समय आपको सीट बेल्ट पहनना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर आपका जो दूसरा प्रश्न है, यानी कि यहाँ पर अनुशंसा हो रही है, यानी कि तो यहाँ पर आपका आउट, आउटवर्ड यानी कि राइट होगा, यानी कि आपका आउट सही होगा, है ना, आउट आए आउट टू बी अगर होता तो सही होता। उसके बाद में यहाँ पर तीसरा प्रश्न, English is in many countries, यानी कि जो अंग्रेजी अनेक देशों में बोली जाती है, तो यहाँ पर आपका ये पैसिव है, तो पैसिव है इसका मतलब यहाँ पर आपको स्पोकन ये, अम, का यूज करना पड़ेगा, यानी कि मैन वर्ब की थर्ड फॉर्म। उसके बाद में डू you know, क्या आप जानते हैं, तो क्या जानते हैं, हैज हैपेंड कि क्या हुआ है, है ना, तो यहाँ पर आपका what answers correct होगा। उसके बाद में बच्चों यहाँ पर देख लेते हैं प्रश्न क्रमांक फाइव, यानी कि the post office is the street from the grocery store. Repeated question से ये त्रैमासिक अर्धवार्षिक में पूछा गया है, तो अक्रॉस आपका सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद में the class was busy with the project, यानी कि जो क्लास है वो संपूर्ण क्लास कहाँ व्यस्त है, यानी कि वो प्रोजेक्ट कार्य में व्यस्त है, इसका मतलब यहाँ पर है ना संपूर्ण, तो मैं होल वर्ड आपका सही हो जाएगा। उसके बाद में मैंने यहाँ पर do as directed को ऑलरेडी आपके लिए लिख कर रखा है ताकि आपसे कोई भी गलती ना हो, लेकिन समझ लीजिए आप, है ना, यानी कि यहाँ पर आपका do as directed Mohan is too weak to lift this bag, Mohan इतना कमजोर है कि बैग नहीं उठा सकता। तो मैं यहाँ नहीं उठा सकता नेगेटिव बोल रहा हूँ क्योंकि हमारा जो टू टू वर्ड है ऑलरेडी नेगेटिव वर्ड है, तो नेगेटिव अगर वर्ड है तो मैंने टू के स्थान पर सो का यूज किया है और सेकंड टू के स्थान पर दैट का यूज किया और दैट के बाद में मैंने ही कैन not use किया क्योंकि मेरा सब्जेक्ट मोहन था। यहाँ पर आप आंसर पूरा देख ले देख सकते हैं, Mohan is so weak that he can not lift this bag. Okay, दूसरा प्रश्न बच्चों यहाँ पर आपका नैरेशन का दे रखा है, the student said to me said to the book seller, तो यहाँ पर सेड टू आपका ये रिपोर्टिंग वर्ब सेड टू है, तो यहाँ पर हमने सेड टू के स्थान पर आपका सेड टू अगर आ रहा है और व्हाट अगर सेंटेंस यानी डब्ल्यू एच फैमिली से स्टार्ट हो रहा है तो मैंने आस्क्ड का यूज करा, यानी कि the student asked the book seller what the price of this that किया that book watch, और यहाँ पर आपका दिस what is यानी कि प्रेजेंट कंटिन्यूस है तो उसको मैंने बदल दिया पास्ट कंटिन्यूस में, ठीक है। पूरा उत्तर बन गया आपका the student asked the book seller what the price of that book watch. उसके बाद में तीसरा प्रश्न, my parents were happy because I won the first prize, यानी कि because I won the first prize, तो यहाँ पर जो अंडरलाइन वर्ड आपको बताना है कि कौन सा क्लॉज है उसमें, तो यहाँ पर आपका सबऑर्डिनेट क्लॉज यानी कि मेन क्लॉज आपका एडवर्ब क्लॉज हो जाएगा, यानी कि because word आपका एडवर्ब वर्ड है, है ना, तो यहाँ पर आपका एडवर्ब क्लॉज हो गया। उसके बाद में देख लेते हैं प्रश्न क्रमांक फोर, यानी कि आपको यहाँ पर मैंने वो उसी के ऊपर लिख दिया, यानी कि इफ के स्थान पर अनलेस रिप्लेस किया। उसके बाद में देखो बच्चों यहाँ पर डज not sentence से रिमूव कर दिया और यहाँ पर एक्ट है तो एक्ट में एस लगा दिया और शेष यथावत रख दिया, नो चेंज। क्या किया, इफ के स्थान पर अनलेस लगाया और सब्जेक्ट वैसे ही रखा, सेंटेंस से डज not remove किया और एक्ट है आपका क्योंकि यहाँ पर है ना, तो उसमें एस लगा दिया, यानी कि प्रेजेंट इंडेफिनिट कर दिया उसको। फिर उसके बाद में यहाँ पर आपका अगला प्रश्न है, यानी कि प्रश्न क्रमांक फाइव यहाँ पर आपको, यानी कि इसको आपको वॉइस में चेंज करना है, तो मैंने यहाँ पर लिख दिया। देखो सबसे पहले मैंने ऑब्जेक्ट उठाया, यानी कि द वर्कर्स उठाया, और वर्कर्स के साथ में क्या यूज किया है, यानी कि आपको यहाँ पर ये सेंटेंस आपका ऑलरेडी पैसिव है तो पैसिव से एक्टिव बनाया है, है ना। तो पैसिव से एक्टिव अगर बनाएंगे तो विल भी यूज किया है, तो यानी कि फ्यूचर कंटिन्यूस किया, हेल्पिंग वर्ब यूज हुई है यहाँ पर, तो उसे फ्यूचर इंडेफिनेट में चेंज कर दिया, यानी कि the the workers will finish the work in the या इन ए डेली, ठीक है, ये आपका आंसर हो गया। उसके बाद में यहाँ पर सिक्स नंबर यानी कि प्रेजेंट परफेक्ट में चेंज करना है, तो बिल्कुल क्लियर है, ऑलरेडी आपका सेंटेंस प्रेजेंट इंडेफिनेट है। अगर प्रेजेंट इंडेफिनेट को प्रेजेंट के परफेक्ट में अगर चेंज करते हैं तो सब्जेक्ट के बाद में यहाँ पर हम क्या लगाएंगे, हेज लगाएंगे, और मेन वर्ब में मेन वर्ब में थर्ड फॉर्म कर देंगे, यानी कि वर्कड आपकी मेन वर्ब हो जाएगी। I hope आपको ये आंसर समझ में आया होगा। चलो देख लेते हैं प्रश्न क्रमांक एट आपका यहाँ पर, read the following passage carefully and answer the question given below. यहाँ पर आपका प्रश्न पूछा गया यानी कि प्रश्न क्रमांक एट का आंसर देख लेते हैं हम, यानी कि आपको यहाँ पर पैसेज यानी कि आपका जो पैसेज टेक्स्ट कहाँ से लिया गया है, तो हम जान लेते हैं। पहला जो प्रश्न आपका यही पूछा गया है कि the above extract has been taken from the lesson, तो किससे लिया गया है ये, तो ये सिल्क रोड से लिया गया है, है ना, यानी कि आपका बी ऑप्शन से सही होगा। उसके बाद में बच्चों यहाँ पर दूसरा प्रश्न पूछा गया यानी कि what action do the, है ना, Tibetan mastiffs take when they become aware of the approaching vehicle, यानी कि आपका जो दूसरा प्रश्न है तो आपका दूसरे प्रश्न का आंसर हो जाएगा दे बार्क फ्यूरियसली, यानी कि बी ऑप्शन से आपका सही होगा। उसके बाद में तीसरा प्रश्न आपका पूछा गया है, यानी कि तीसरा प्रश्न बच्चों यहाँ पर आपको why were the Tibetan mastiff popular in China imperial courts, यानी कि आपका जो तीसरा प्रश्न है उसका सही और राइट उत्तर हो जाएगा, यानी कि सी ऑप्शन है हंटिंग डॉग्स, है ना, यानी कि आपका सी ऑप्शन सही है। उसके बाद में चौथा प्रश्न आपके सामने डिस्प्ले पर, what colour are the Tibetan mastiff described in the passage, यानी कि उनके कलरों के बारे में बताया पैसेज में। तो यहाँ पर आपका चौथा प्रश्न है, यानी कि उनका जो कलर वो डार्क ब्लैक है, है ना, तो यहाँ पर आपका बी ऑप्शन से सही होगा। फिर देख लेते हैं अगला प्रश्न आपके सामने डिस्प्ले पर, प्रश्न number five, which of this lines has been similar meaning of swerve, यानी कि स्वर्वे का मतलब होता है एकदम मुड़ना, है ना, यानी कि स्वर्वे का मतलब होता है और उसी का समानार्थी अपने को बताना है, सिमिलर बताना है, तो टू टर्न शार्पली, यानी कि आपको यहाँ पर सी ऑप्शन से सही होगा। चलो जान लेते हैं अगला प्रश्न, यानी कि आपका अगला प्रश्न प्रश्न नंबर नाइन है, यानी कि read the Following passage extract from the poem and answer the question given below, यानी कि आपकी जो पोएम से पोएम से आपके आंसर्स पूछा गया है क्वेश्चन। चलो समझ लेते हैं इनके आंसर्स, यानी कि पहला प्रश्न यानी कि what does the father wish for, यानी कि पहला प्रश्न, तो आपका सही उत्तर हो जाएगा अंडरस्टैंडिंग, है ना। यानी पहला प्रश्न में अंडरस्टैंडिंग यानी कि समझ के बारे में यहाँ पर, है ना, एक पिता और पुत्र की समझ के बारे में इस पोएम्स में एक्सप्लेन किया गया है। What kind of a relationship does the father and the son have, यानी कि यहाँ पर पिता और पुत्र के जो संबंध है उसके बारे में बताया गया है, है ना, किस प्रकार का उनका संबंध है, रिलेशनशिप है। तो यहाँ पर स्ट्रेंज्ड यानी कि बी ऑप्शन आपका सही होगा। उसके बाद में this lines show, जो ऊपर जो लाइन दी गई है क्या शो कर रही है, तो ये अंडरस्टैंडिंग ऑफ फादर, यानी कि यहाँ पर आपका बी ऑप्शन से सही होगा, बी ऑप्शन से आपका यहाँ पर सही हो जाएगा, बी ऑप्शन से यहाँ पर आपका एकदम सही होगा। फिर उसके बाद में देख लेते हैं अगला प्रश्न यहाँ पर, यानी कि प्रश्न क्रमांक नाइन आपके यहाँ पर पैसेज दिया गया है, यानी कि who was sitting on the horse, ये आपके स्नैपशॉट से पहले ही uh, जो लेसन है उससे आपके प्रश्न पूछा गया है, यानी कि आपका जो आंसर है यानी कि आपका आंसर होगा यानी कि डी ऑप्शन से आपका सही हो जाएगा, यानी कि प्रश्न क्रमांक है ना, सॉरी यहाँ पर इसे आप, आपका बी ऑप्शन सही होगा क्योंकि जो स्पीकर है, है ना, वही उस हॉर्स के ऊपर है ना, who was the sitting on the horse, यानी कि स्पीकर ही उस हॉर्स पर बैठा हुआ है। सॉरी प्रश्न क्या बोला जा रहा है, who was the sitting on the horse, है ना, तो somewhere in the around minutes around the corner of the world let enough me, cousin बैठा हुआ है, यानी कि उसका भतीजा sitting on the beautiful horse, तो सॉरी यहाँ पर आपका कजन बैठा हुआ है, यानी कि स्पीकर का कजन, यानी कि ए ऑप्शन से सही होगा, है ना, ए ऑप्शन से आपका सही होगा। From which lesson has been has the has the about extract taken, तो ये the summer of the beautiful white horse से लिया गया है, यानी कि सी ऑप्शन से आपका सही होगा दूसरे प्रश्न का। उसके बाद में तीसरा प्रश्न आपका पूछा गया है, यानी कि in which language did Morad Morad speak, है ना, तो इसमें कौन सी लैंग्वेज का यूज़ किया गया है, तो अरेबियन का यूज़ किया गया है इसमें, सॉरी आर्मेनियन का यूज़ किया गया है इसमें, यानी कि सी ऑप्शन आपका सही होगा। उसके बाद बच्चों यहाँ पर आपकी ये क्वेश्चन आंसर है, इसका मैं पार्ट टू शीघ्र ही आपको प्रोवाइड करवाऊंगा। यहाँ पर आपका ये practice question paper class eleventh English का सॉल्यूशन आपको प्रोवाइड करवाया गया है, ठीक है। अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ प्लीज़ यार लाइक को जरूर चैनल को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों मित्रों में शेयर कीजिएगा, ताकि जितने भी सारे एग्जाम से सारे एग्जाम से में आप टॉप करें। और हमारा आशा नहीं पूर्ण विश्वास है कि आप चैनल पर अगर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे। मिलते हैं नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, thank you so much, take care.
Please कर देना।